दोस्तों, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग गिफ्टिंग ऑप्शन हो सकता है। अगर आपको नर्फ गन्स का शौक़ है या फिर आप किसी किड को, खास करके बॉयज़ को toy gun गिफ्ट करना चाहते हैं तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। ये है F M G nine folding machine gun. अब ये किस प्रकार से काम करता है यहाँ पर बॉक्स पर डिटेल्स दिया हुआ है। वैसे अगर आप नर्फ गन्स खरीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है, वहाँ पर आप टैप कीजिए और वहाँ से आप बहुत सारे जो नर्फ गन्स हैं उन्हें खरीद पाएंगे। बहुत ही बढ़िया गिफ्टिंग ऑप्शन है। चलिए मैं इस वीडियो में इसके आपको अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। यह है F M G nine folding machine gun. ये एक toy gun है और बॉक्स में आपको ये देखिए ये toy gun मिलता है जो कि जैसा कि आप देख सकते हैं एकदम कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर में है, एक छोटे से बैग की तरह दिख रहा है। इसके अलावा ये साइलेंसर या फिर इसे सप्रेसर कह सकते हैं, वो भी दिया हुआ है। और ये देखिए सॉफ्ट बुलेट्स दिया हुआ है और ये जो बुलेट्स है इनका केसिंग भी दिया हुआ है। बेसिकली आपको ये जो बुलेट्स है इन्हें आपको इस प्रकार से इसमें डालना है, ये देखिए इस प्रकार से। और साथ में ये एलन की भी दिया हुआ है क्योंकि ये जो गन है इस पर कुछ स्क्रूज है, इन केस वो लूज़ हो जाता है तो इसे यूज़ करके आप टाइट कर पाएंगे। तो ये देखिए ये है वो toy gun F M G nine, बहुत ही कॉम्पैक्ट सा फॉर्म फैक्टर है। यहाँ पर ये लाइट दिया हुआ है, यहाँ पर ये बटन है, इसे अगर आप प्रेस करेंगे तो जो लाइट है ये देखिए ये ऑन हो गया है। अब ये जो लाइट है इसे मैं ऑफ करता हूँ, ये लीजिए। तो इस गन को कैसे यूज़ करना है, तो यहाँ पर ये जो चीज़ है इसे अगर आप पीछे पुश करेंगे, ये देखिए इस प्रकार से ये खुल जाता है। और फिर इसे आप यहाँ पर इस प्रकार से पुल कर सकते हैं, ये लॉक हो जाएगा। और ये जो भाग है इसे भी आपको यहाँ पर पुश करना है। अब ये लॉक हो गया है। अब देखिए ये एक toy gun बन गया है, एक्चुअल गन की तरह दिखता है। और यहाँ पर ये मैगज़ीन दिया हुआ है। मैगज़ीन के लिए ये देखिए ये जो बटन है इसे प्रेस करते ही जो मैगज़ीन है ये रिलीज़ हो जाता है। और इसमें आपको ये जो बुलेट्स है इसे डालना है, उसके लिए यहाँ पर मार्किंग दिया हुआ है, अकॉर्डिंगली आपको जो बुलेट्स है उसे डालना है। ये देखिए इस प्रकार से। और आपको ये नीचे पुश करना है। तो मैगज़ीन में आप बहुत सारे बुलेट्स डाल पाएंगे। ये लीजिए मैंने कुछ बुलेट्स डाल दिया है और इसे इस गन में लोड करना है। अब ये लोड हो गया है। अब इसमें मोटर नहीं दिया हुआ है, आपको बेसिकली कॉक करना है। कॉक मतलब कि ये जो चीज़ है इसे पीछे पुल करना है। तो मैं इसे पुल करता हूँ पीछे। इससे जो गन है ये रेडी भी हो गया है, प्लस जो बुलेट है वो इस चेम्बर में लोड भी हो गया है। तो अब मैं फायरिंग कर सकता हूँ। एक फायरिंग करते हैं।
ये देखिए जो बुलेट है वो फायर हो गया है, यहाँ पर है वो बुलेट। अब इसका जो रेंज है ये इतना ज़्यादा नहीं है, वैसे ये toy gun है, काफ़ी सेफ़ है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा संभाल कर इसे यूज़ करना है। तो ये जो बुलेट है ये बेसिकली फायर होने वाला है। और अब ये जो गन है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है, क्योंकि जब आप फिर से इसे पुल करेंगे, देखिए मैं इसे पुल करता हूँ, क्या होता है, यहाँ से जो बुलेट का शेल है वो इजेक्ट होके गिरने वाला है। ध्यान से देखिए, ये देखिए, और जो दूसरा बुलेट है वो लोड हो गया है। मैं फिर से एक फायरिंग कर सकता हूँ, ये देखिए दूसरा बुलेट भी फायर हो गया है। और फिर से जब मैं इसे कॉक करूँगा तो जो एम्प्टी शेल है वो इजेक्ट हो जाएगा और जो दूसरा बुलेट है वो लोड हो जाएगा। ये देखिए ये शेल इजेक्ट हो गया है और जो नेक्स्ट बुलेट है वो लोड हो गया है। फिर से मैं फायरिंग करता हूँ और जो लास्ट शेल है उसे भी इजेक्ट करते हैं। ये देखिए, तो बच्चों को खास करके ये चीज़ काफ़ी पसंद आने वाली है। अब इसे फिर से फोल्ड करने के लिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करना है ताकि ये जो भाग है ये बेंड हो जाता है। और उसके बाद में ये जो एरिया है इसे आपको ऊपर पुल करना है और उसके बाद में ये इस पोजीशन में आ जाएगा। अंदर ये जो चीज़ आप देख रहे हैं इसे आपको यहाँ पर इसके अंदर प्लेस करना है और फिर इस एरिया को नीचे पुश करना है और ये इस तरीके से लॉक हो जाएगा। तो अब ये फोल्डिंग पोजीशन में आ गया है। ये जो साइलेंसर दिया हुआ है इसे अगर आप चाहें तो यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन ये अनफोल्ड होने के बाद ही लगता है, तो ये बेसिकली कुछ यूज़ नहीं है। अब ये जो गन है इसे अगर आपको एक स्टाइलिश तरीके से अनफोल्ड करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। ये जो बटन है इसे प्रेस करने के बाद जब ये इस पोजीशन में आ जाएगा उसके बाद में आप इस प्रकार का एक्शन कर सकते हैं। ये देखिए, और ये अब रेडी है। तो बच्चों को खास करके जो गन है काफ़ी पसंद आने वाला है। अगर आप ये जो प्रोडक्ट है ख़रीदना चाहते हैं या फिर अन्य नर्फ गन्स खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये जो गन है इसका प्राइसिंग तकरीबन दो हज़ार रुपये के आसपास है। देखते रहिए।